तो क्या हम पॉइंट्स कवर करेंगे? पहला पॉइंट होगा कि रियलिस्टिक प्लान क्या है, ठीक है। ऐसा नहीं कि रोज 10 घंटे 12 घंटे की पढ़ाई हम लोग दिखा रहे हैं और फिर उसको फॉलो नहीं कर पा रहे और फिर उसके बाद जो है हम लोग डिप्रेस हो जा रहे हैं और फिर उसके बाद सारा का सारा बैकलॉग जो है हमारा हो रहा है, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि बैकलॉग बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है और फिर लास्ट मोमेंट पे आप क्लियर अप नहीं कर पाओगे, ये तो गारंटी है, ठीक है। फिर फ्रस्ट्रेशन आ जाएगा। उसके बाद सब्जेक्ट वाइज प्लान क्या होना चाहिए हमारा, हम देखेंगे इसमें फिजिक्स, फिर केमिस्ट्री, फिर बायो, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो। उसके बाद मटेरियल क्या होगा, मटेरियल क्या सॉल्व करना है आपको वो भी हम देखेंगे। एक्स्ट्रा मटेरियल क्या सॉल्व करना है साढ़े छह सौ प्लस के लिए, ठीक है, वो भी हम देखेंगे। और correct way to read chemistry NCERT, ये पॉइंट मैंने इसलिए ऐड किया है, बहुत लोग पूछते हैं कि केमिस्ट्री एनसीईआरटी पढ़ तो लेते लेकिन जब हम मॉक टेस्ट देते हैं तब उसका कुछ फायदा लगता नहीं है, और लगता भी है तो कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो उसमें से हमें बाद में समझ में आता है हाँ ये एनसीईआरटी में था। तो करेक्ट वे क्या है और टाइम जो बचे और फिजिक्स की एनसीईआरटी क्या है पढ़नी चाहिए, बायो की एनसीईआरटी किस तरह पढ़नी चाहिए, सारी चीजें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो हम पहले स्टार्ट करते हैं जो है हमारा एनसीईआरटी से, और पहले हम फिजिक्स को देखते हैं जो बहुत बच्चे ऑलमोस्ट जितना जितना मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट बच्चों का जो है मेन स्कोर जो है फिजिक्स में ही खराब होता है और फिजिक्स में उनके नंबर जो है कम आ जाता है एज एक्सपेक्टेड, ठीक है। तो अगर आपको 600 प्लस स्कोर करने तो आपको बहुत लोग बताते होंगे कि आपको 300 प्लस जो है बायो में लाना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आपको कम से कम 330 प्लस बायो में रखना पड़ेगा, क्योंकि फिर आप सेफ साइड चले जाओगे, ठीक है। अगर आप जब भी आप 600 एम करते हो तो आप माइनस ट्वेंटी कर लीजिए, आपका ये एग्जाम प्रेशर की वजह से जाएगा, ठीक है। 20 मार्क आपका कम से कम जो है आपका एग्जाम प्रेशर खा जाएगा, एग्जाम प्रेशर आपका 20 मार्क्स खा जाएगा मिनिमम, ठीक है। किसी किसी का 50 मार्क भी एग्जाम प्रेशर खा जाता है, लेकिन 20 मार्क तो है जो आपका मिनिमम 20 मार्क्स आपका एग्जाम प्रेशर खा जाएगा। तो उसके लिए आपको टारगेट थोड़ा सा हाई करना है। अगर आपको कोई कॉलेज आप एम कर रहे हो, जो मैं आपको बताऊंगा आगे जाके कॉलेजेस भी क्या क्या है जो 2020 वाले हैं, लेकिन जो 600 जिन जिनको 600 लाने हैं वो 620 का टारगेट करे, जिनको 650 लाने हैं वो एटलीस्ट 680 670 का टारगेट करे, ताकि अगर कुछ गड़बड़ होती है और गड़बड़ होती ही है, आप ऐसे क्वेश्चन गलत कर दो कर दोगे। आपने देखा होगा, अगर आपने नीट दिया होगा इस साल भी, आपने देखा होगा आप ऐसे क्वेश्चन गलत कर देते हो जो गलत नहीं होने चाहिए थे, ठीक है। वहां पे टू इंटू टू, कभी कभी आप टू ही लिख के आ जाओगे, ठीक है। इतना प्रेशर होता है कि ऐसे गलतियां होती है, ठीक है, ऐसी गलतियां होती है। जो ये गलतियां सबसे कम करेगा उसका नंबर बढ़ जाएंगे, क्योंकि बहुत बच्चे जो है, ठीक है, बहुत बच्चे एक एक मार्क के लिए लड़ेंगे इस बार से, ठीक है। लास्ट ईयर से लड़ना चालू हो गया था, एक एक मार्क पे जो है हंड्रेड्स ऑफ रैंक बढ़ रहा है। तो आपको एकदम सतर्क सतर्क रहना पड़ेगा कि आप जितने कम सिली मिस्टेक्स करेंगे उतना आपका स्कोर जो है आगे बढ़ेगा। ये प्रेशर में बहुत ज्यादा होता है कि आप जो है इजी मल्टीप्लिकेशन डिवीजन जो है गलत कर देते हो, ठीक है। आपको अगर कंसेप्ट आता भी होगा, रॉन्ग स्टेटमेंट आप पढ़ोगे नहीं, इनकरेक्ट not correct, ये सारी चीजें पढ़ने के लिए आपको जितना मैं आपको बता रहा हूँ आप उतना कीजिए, आपका जो स्पीड बढ़ेगा, जैसे स्पीड बढ़ेगा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपका स्कोर ऑटोमेटिकली आपके मॉक टेस्ट में बढ़ेगा। तो बताए अगले स्लाइड पे।
तो इसमें क्या दिया है, फिजिक्स में क्या करना है हमें, तो पहले आपको सबने बताया क्लियर बेसिक, अपना बेसिक्स को क्लियर करे, लेकिन क्या करे कोई नहीं बताएगा आपको फिजिक्स में क्या करे बेसिक्स के लिए, ठीक है। कुछ लोग जो है बेसिक क्लियर करने चले जाते हैं कोई हाई लेवल बुक पे, जैसे कि डीसी पांडे जो मेडिकल के हिसाब से ठीक होती है, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों को हाई जाती है, तो स्टार्टिंग से बच्चों से फॉलो करते हैं जो एकदम गलत है। तो अगर आपको बेसिक्स क्लियर करना है तो पहली चीज आपको कैलकुलस आना चाहिए। आप बहुत लोग बोलेंगे ठीक कैलकुलस तो आया ही नहीं इस साल कुछ और आएगा भी नहीं, लेकिन अगर आपको कैलकुलस नहीं आता आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, ठीक है। आपको लगेगा आप सब रट के जा रहे हो और आप कभी भी कुछ भी भूल सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको पता होगा रेडियो एक्टिविटी में जो फॉर्मूला होता है एनटी वाला, ठीक है, तो अगर आप बाई चांस अगर वो फॉर्मूला भूल जाते हैं, ठीक है, और आपको नहीं याद, नहीं याद आता कि जो उसका शॉर्ट फॉर्म रहता है, ठीक है, T is equal to two point three zero three by K, ठीक है, log A naught by A T या फिर C naught by C T, अगर आपको ये याद नहीं आता है तो आपको लॉग लेना पड़ेगा, तो आपको लॉग आना चाहिए। कैलकुलस, आपको कैलकुलस आना ही चाहिए, क्योंकि कैलकुलस जो है आपने एक्सेलरेशन निकालना हो, आपको, आपको वेलोसिटी निकालनी हो, आपको अलग अलग फॉर्म, फॉर्म्स में आपको ये यूज आएगा। आपको जो है इंटीग्रेट करना हो कोई चीज, आपको सेंटर ऑफ मास का पोर्शन पूछा हो, कुछ भी पूछा हो बॉडी का, तो आपको इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, ये सारी चीजें काम आएगी। जब आपको लीनियर डेंसिटी लामड़ा दी हो तो आपको ये सारी चीजें काम आएगी, आपको इसको लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसके बिना फिजिक्स नहीं कर सकते। बेसिक कैलकुलस, बेसिक, हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको एकदम हाई लेवल कैलकुलस पहुंचना है, आपको साइन का डिफरेंशिएशन पता होना चाहिए, कॉस का इंटीग्रेशन पता होना चाहिए, अलग अलग चीजें फॉर्मूलाज आपको पता होने चाहिए। उसको आपको मिनिमम से मैक्सिमम आपको जो बता रहा हूँ मैं, आपको 25 से 30 मिनट लेंगे ये सारी चीजें सीखने के लिए, और फिर उसे एक पेज पे आप नोट डाउन कर लीजिए, तो आपको ये फायदा जरूर से मिलेगा। आपको एक पेज पे सारी चीजें मिल जाएंगी, तो आप इसे नोट डाउन करके रख सकते हैं क्या फॉर्मूलाज थे, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको ट्रिग्नोमेट्री क्लियर होना चाहिए, और आपको जीपी, जीपी आपको आना चाहिए, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, क्योंकि ये काम आ जाता है, ठीक है। ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन आपको पता होगा कहाँ काम आता है, ग्रेविटेशन चैप्टर में काम आता है। जब एक लाइन से चार्जेस रखे हुए होते हैं तो उसकी भी एक ट्रिक होती है कि आप जीपी से A upon one by R करके आप सीधा जो है निकाल लोगे जीपी एपी का, जो आपका क्वेश्चन में जो भी दिया होगा, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट, बेसिक्स क्लियर करें। आप चाहे 2 दिन दीजिए, 3 दिन दीजिए, 4 दिन दीजिए, लेकिन बेसिक्स कैलकुलस के बिना आगे मत बढ़िए। कोई लोग बोलेंगे फॉर्मूला बेस्ड आप करके चले जाओगे, लेकिन जब तक आप फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन सीख करोगे आपको कंसेप्ट ही पता नहीं है, आपके बेसिक्स ही क्लियर नहीं है, आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा, पेपर में आपका अच्छा नहीं स्कोर आएगा। एटलीस्ट आपके सारे बेसिक्स क्लियर होने चाहिए कि हाँ अगर कोई फॉर्मूला में भूल भी जाओ तो मैं डिराइव कर सकता हूँ, या मुझे कंसेप्ट पता है और मुझे कैलकुलस भी आता है, जिससे मैं आप आराम से क्वेश्चन कर सकता हूँ। उसके बाद कॉन्फिडेंट रहना है क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त। प्रॉब्लम होता है कि बहुत बच्चे जो है सॉल्व अच्छे से उसको सीख लेते हैं, कंसेप्ट उनका क्लियर हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको v is equal to U plus A T लगाना है, ठीक है, तो बहुत से बच्चे जो है इसको समझ लेते हैं कि हाँ अगर रिटार्डेशन है तो ए को नेगेटिव लेंगे, लेकिन जब अप्लाई करने पे आते हैं तब प्रॉब्लम हो जाता है। क्यों, क्या प्रॉब्लम्स होते हैं मैं आपको बताता हूँ। जब कॉन्फिडेंस लो होता है, जब कॉन्फिडेंस लो होता है, व्हेन कॉन्फिडेंस इज लो, जब कॉन्फिडेंस लो होता है तब प्रॉब्लम ये होता है, अगर उन्होंने v को दिया होगा 36 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, तो आप इसी वैल्यू को रख दोगे और आपको आप कॉन्फिडेंट ही नहीं हो, आपको जो है आपको यही नहीं है कि आप जो है ढंग से कर रहे हो या नहीं, आपको हर एक स्टेप ढंग से एनालाइज करना है, उसके आपको कॉन्फिडेंस बढ़ना पड़ेगा। आप इसको पुट कर दोगे, मैं देखा है बहुत बच्चे भी करते हैं, हर कोई ये गलती करता है, 36 किलोमीटर को ऐसे रख देंगे, उसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट नहीं करेंगे। करने के लिए आपको 36 इंटू फाइव बाई एटीन करना होता है, ठीक है, सिर्फ इतना ही करना होता है बस। तो ये चीज मिस कर दोगे तो आपका स्कोर ड्रास्टिकली नीचे गिरते चला जाएगा। और ये एक रीजन होता है कि बहुत बच्चे जो है 600 से गिर के 500, 450 पे अटक जाते हैं और फिर उनको ड्रॉप लेना पड़ता है। लेकिन अगर आपने ये ड्रॉप ईयर में ये जो गलतियां हैं इसे नहीं सुधारी, अपने मॉक टेस्ट नहीं दिए, तो आपको प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप जितना कर सकते हो मॉक टेस्ट दीजिए, तभी ये गलतियां सुधरेंगी, ठीक है। आपको अगर आपका स्कोर इतना है, आपका स्कोर 300 प्लस भी है, तो आपके कंसेप्ट जो है ठीक ठाक लेवल पे होंगे, ठीक है, आपका बायो ठीक ठाक होगा जितना मैं एज्यूम करता हूँ, ठीक है। अगर उससे नीचे स्कोर है और फिर भी आप ड्रॉप ले रहे हो तो आपको यहां से स्टार्ट करना एकदम बेसिक से, और आप फिजिक्स में अच्छा कर जाओगे। आपको फिर material to be referred for clearing concept, concept clear करने के लिए आपको कौन सा मटेरियल रेफर करना है, ठीक है। आपके पास कोई मॉड्यूल हो, मटेरियल जो है एक हद तक मैटर करता है, उसका आपका सेल्फ स्टडी और आपका जो जिद है और आपको मतलब जो उसमें सीखना है वो फिर मैटर करता है, मैटर करता है। क्योंकि आईक्यू जो होता है, आईक्यू लेवल कुछ होता नहीं है, इंटेलिजेंट क्वेश्चन कुछ होता नहीं है। इसको हम चेंज कर सकते हैं, इसको आप चेंज कर सकते हैं। आईक्यू मतलब क्या, कोई कंसेप्ट है, कोई कंसेप्ट को आपको सीखना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको कोई कंसेप्ट सीखना है, आप कितना इजीली और कितने इजी वे से उसको सीख पाते हो खुद से होके, तो उसे कहते हैं आईक्यू लेवल। ऐसे नहीं कि किसी का आईक्यू लेवल बहुत हाई होता है, किसी का लो होता है, ठीक है। ऑलमोस्ट हमने देखा होगा कि ऑलमोस्ट सबका आईक्यू जो सेम होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि उसको ट्रेन कैसे किया जा रहा है, ठीक है। अगर आप इसको इसके ऊपर काम करते हो तो आपका आईक्यू लेवल बढ़ जाएगा। जो मुझे, मैं आईक्यू पे भरोसा करता नहीं हूँ वैसे भी, क्योंकि आईक्यू कोई कुछ होता नहीं है। मैंने ऐसे ही बच्चे देखे हुए हैं जो एकदम मतलब बोर्ड्स में उनका कुछ नहीं हुआ, ना किसी मतलब कोई भी फील्ड में कुछ नहीं, बचपन से ऐसे करते हुए और नीट में सिक्सटी प्लस लेके आए। और बहुत सारे एग्जाम्स यूपीएससी आपने देखा होगा, कुछ नहीं करते, फेल होते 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 फिर लास्ट में जाके यूपीएससी क्रैक कर लेंगे, आईएएस बन जाते हैं। ऐसे बहुत सारे, या फिर एग्जाम क्रैक नहीं की तो अलग अलग कुछ अलग फील्ड में कुछ ना कुछ कर जाते हैं एकदम जबरदस्त। तो आईक्यू लेवल मैटर नहीं करता है, ठीक है। मुझे बहुत लोग बोलते हैं कि आईक्यू नहीं है हमारा उतना, तो एवरेज स्टूडेंट है हम लोग, हमको थोड़ा सा मोटिवेशन चाहिए। एवरेज तब तक तब तक आपके मार्क्स नहीं आते। अगर आपका मार्क्स आ गए उसके बाद एवरेज नहीं रहोगे, ठीक है, ये तो फैक्ट है, ठीक है। उस तब तक तब तक आपको लोग बोलेंगे कि आप एवरेज हो, उसके बाद जो है लोग भी आपको पूछेंगे कि कैसे पढ़ाई करें, क्या करें। तब तक कि आप एवरेज, तब तक आपके मार्क्स नहीं आते, या फिर आप अपने आप को कहीं ना कहीं प्रूव नहीं करते एक या दो जगह पे, ठीक है।
तो उसके बाद देखते हैं आपको इसके लिए आपको आपका जो भी मॉड्यूल है, एल का मॉड्यूल होगा, आकाश का मॉड्यूल होगा, मैं किसी किसी भी क्लास का मॉड्यूल, कोई भी एक्स वाई जेड क्लास जिसका मॉड्यूल हो, स्टैंडर्ड मॉड्यूल, आप उसे फॉलो कीजिए, ठीक है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि यही करना है वही करना है, कोई भी मॉड्यूल फॉलो कीजिए। आपके पास मॉड्यूल्स नहीं है तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो मॉड्यूल के, या फिर आप आपके पास वो भी नहीं है तो आप डीसी पांडे कर सकते हो, ठीक है। अगर कोई आपके पास बुक नहीं, रेफरेंस बुक, डीसी पांडे कर सकते हो। एससी वर्मा में थ्योरी कम है लेकिन डीसी पांडे आप जरूर से कर सकते हो, ठीक है। बहुत लोग बोल रहे थे कि क्या एससी वर्मा करना जरूरी है, एचसी वर्मा, तो मैं आपको बता दूं एससी वर्मा करना जरूरी नहीं है नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये फैक्ट है कि बहुत लोग करते हैं, लेकिन वो उस क्वेश्चन के लिए करते हैं कि अगर बाय चांस एक क्वेश्चन आ गया कुछ ऐसा लेवल का तो हमारे कंसेप्ट स्ट्रांग हो, जिनका टाइम है वो करते हैं। आपके पास सिर्फ और सिर्फ सेवेंथ मंथ बचे, सेवन मंथ्स में आपको सेवन इंटू आप कैलकुलेट कर दीजिए four weeks, twenty eight to thirty weeks आपके पास बचे हुए हैं, आपको इसी में फोड़ना है, ठीक है। इसी में आपको फोड़ना है तो आपको पूरा कंसेप्ट समझना होगा, प्रैक्टिस जितनी चाहिए उतनी करनी है, फालतू के क्वेश्चन लगाते नहीं बैठने, सौ टाइप के सौ क्वेश्चन एक ही टाइप के नहीं करने, ठीक है। एससी वर्मा के मैं आपको एक लिस्ट प्रोवाइड कर दूंगा कुछ दिनों के बाद, जिसमें एससी वर्मा के इंपॉर्टेंट टॉप 50 क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे। टॉप 50 क्वेश्चन का मैं आपको लिस्ट दे दूंगा कि हाँ ये ये चैप्टर्स में, ये एक्सरसाइज में ये क्वेश्चन है जो नीट पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आप सिर्फ वही करना, आपका पूरा एससी वर्मा कवर हो जाएगा। आप बोल भी सकते हो कि हाँ मैंने एससी वर्मा कर लिया, क्योंकि बाकी क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं आपको रिपीटेड मिल जाएंगे, ठीक है। डीसी पांडे आप कर सकते हो अगर आप कोई रेफरेंस बुक मॉड्यूल्स या कोई फॉलो नहीं कर रहे हो। उसके बाद क्वेश्चन टू बी सॉल्व, आपको जो मॉड्यूल्स में दिए हुए थे क्वेश्चंस वो तो आपको सॉल्व करने ही है, उसके साथ आपको अ, अपना जो है प्रीवियस थर्टी टू ईयर्स का क्वेश्चन बैंक खरीदना है, उसको दो से तीन बार सॉल्व कीजिए, ठीक है। मैंने खुद ने जो है थर्टी टू ईयर्स का क्वेश्चन बैंक था, लास्ट में दो बार सॉल्व किया ताकि देखने के लिए कि कोई उस टाइप का क्वेश्चन जो पहले आ चुका है नाइनटीन एटी एट से, नाइनटीन एटी एट से कोई आ चुका है जो मैंने मिस कर दिया हो, तो उसको चेक करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसी से आपका फिजिक्स में स्कोर बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। क्योंकि प्रीवियस में आप देखते होगे क्वेश्चंस इतने डिफिकल्ट नहीं होते थे जितना आपके मॉक टेस्ट में आएंगे। अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूट का मॉक टेस्ट दे रहे हो तो उसमें पेपर का डिफिकल्टी लेवल हाई होगा, ठीक है, उसको मान के चलो। लेकिन उसमें जो फिजिक्स केमिस्ट्री उसको ट्राई करो कि आप जितना कर सकते हो उतना अच्छे से कीजिए। बायो पता है मुझे, बायो में आपको बताऊंगा आगे कि बहुत सारे क्वेश्चन मॉडल के होंगे तो आपको बहुत दिक्कत आ रही होगी, तो उसमें बताऊंगा कि मैंने कैसे किया था टेस्ट सीरीज में, तो आप ये यहाँ से कर सकते हो। एनसीईआरटी बेस्ड थ्योरेटिकल क्वेश्चंस के लिए क्या करना है आपको, बहुत लोग बोल रहे थे कि क्या एनसीईआरटी पढ़े, मैंने बहुत लोग मुझे पूछ रहे थे कि मैंने एनसीईआरटी पढ़ी है फिजिक्स की, मैंने फिजिक्स की एनसीईआरटी पढ़ी है लेकिन पूरी नहीं पढ़ी, ठीक है। ऑलमोस्ट मैंने चार या पांच चैप्टर छोड़ दिए थे, लेकिन मैंने कैसे पढ़ी आपको बता दूं। मैंने हर चैप्टर को मैंने दस मिनट दिए, मैक्सिमम टेन टू फिफ्टीन मिनट मैंने एक चैप्टर को दिए और पूरा चैप्टर मैंने गो थ्रू किया, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं है, और मैंने पीछे के कुछ क्वेश्चंस थे वो सॉल्व किए, बस एक चैप्टर को आधा घंटा, और मैंने ऐसे करके एक ही दिन में पांच पांच चैप्टर खत्म किया, ठीक है। लेकिन मुझे समझ में आया कि जरूरत नहीं है, जो पॉइंट्स ऑफ पॉन्डर है उसका पॉइंट्स टू पॉन्डर, ठीक है, पॉइंट्स टू पॉन्डर जो है इसके पॉइंट्स टू पॉन्डर, तो उसके जो है मैं आपको पॉइंट्स टू पॉन्डर, उसका जो है आपको पीडीएफ पीडीएफ दे दूंगा, पीडीएफ प्लस उसको हम डिस्कस भी कर लेंगे, उसको हम डिस्कस भी कर लेंगे कि पॉइंट्स टू पॉन्डर में क्या इंपॉर्टेंट है, और कुछ क्वेश्चंस एनसीईआरटी के डिस्कस कर लेंगे ताकि आपको एनसीईआरटी पढ़ने का जरूरत ना पड़े। अगर आप ड्रॉपर हो, अगर आप फ्रेशर हो तो आप बोर्ड्स दे रहे हो, अगर आपका सीबीएसई बोर्ड है, मैं तो स्टेट बोर्ड का हूँ और स्टेट बोर्ड के बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आता है एनसीईआरटी को लेके, तो आपको मैं डिस्कस करने वाला हूँ, या फिर आप पढ़ते हो तो आप बहुत अच्छी बात है खुद से, ठीक है। तो अप्रोच टू मॉक टेस्ट, बहुत लोग जो है मॉक टेस्ट देने के बाद प्रॉब्लम ये है कि अगर उन्होंने आठ से दस क्वेश्चन भी अटेम्प्ट किए फिजिक्स में और उनके उसमें से चार सही है चार गलत है, तो बाकी क्वेश्चंस वो लोग छोड़ देंगे, देखेंगे ही नहीं। तो आप जो भी मॉक टेस्ट लगाओ, मॉक टेस्ट का फ्रीक्वेंसी क्या होना चाहिए, मॉक टेस्ट का फ्रीक्वेंसी ऑलमोस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, मॉक टेस्ट का फ्रीक्वेंसी आपका फिफ्टीन डेज में एक मॉक टेस्ट मिनिमम दीजिए आप, फुल सिलेबस, मतलब फुल सिलेबस मतलब जहां तक आपने पढ़ा है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो बैठ के तीन घंटे का। अभी आपको ये कंटिन्यू करना है फेब्रुआरी तक, अगर बचेंगे मार्च अप्रैल, दो महीने आपको हर हफ्ते मिनिमम दो से तीन मॉक टेस्ट देते रहना है, जिससे आपका जो है फॉर्म बरकरार रहे और जो फॉर्म है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये हो गया फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आते हैं केमिस्ट्री पे, ठीक है। उससे पहले फिजिक्स में जरूरी नहीं है कि आप सारे क्वेश्चंस लगाओ, ठीक है, जरूरी बिल्कुल भी नहीं है ऑल क्वेश्चंस करने की। जो आपको थर्टी टू ईयर्स में मिलेंगे, जो आपके मॉडल में है वही लगाओ। दस बुक की जरूरत नहीं है फिजिक्स में, आपको पता होगा वो। एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन से प्रोवाइड कर दूंगा, एससीईआरटी में जो क्वेश्चन से प्रोवाइड कर दूंगा, कोई टेंशन की बात इसमें नहीं है। पेपर से मैं आपको दे दूंगा अच्छे खासे telegram ग्रुप पे, आप ज्वाइन कर सकते हो, आपको जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उसका केमिस्ट्री में हम टारगेट लेके चलते हैं वन सेवेंटी, ठीक है। ये वन एटी के ऊपर, वन एटी टारगेट करना, वन सेवेंटी के ऊपर जो है दो क्वेश्चन अन जो एम्बिगियस क्वेश्चन है वो आ सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस साल जो मेंडेलियम वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है, तो बहुत लोगों ने कर भी लिया होगा, लेकिन एक क्वेश्चन जो था एनएसीएल वाला एचसीएल पास किया तो ठीक है, वो जो क्वेश्चन था वो जो था हमारा जेईई मेंस के लेवल के ऊपर का क्वेश्चन था, वो कुछ मॉडल से मेंशन होता है कुछ में नहीं होता, तो ये थोड़ा सा मतलब ट्रिकी क्वेश्चंस एक दो हो सकते हैं केमिस्ट्री में। तो अब केमिस्ट्री में 170 टारगेट करके चलिए, ताकि अगर आप नीचे भी आते हो तो 160 आ सकता है, अगर आपका एक आध दो क्वेश्चन सही भी होगा तो आप 180 भी ला सकते हो केमिस्ट्री में, ठीक है। लास्ट के कंपेरिजन में केमिस्ट्री में एक दो क्वेश्चन बाहर से थे या फिर थोड़े से अनयूजुअल थे, लास्ट के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी से ही थे, लेकिन इस बार का पेपर कैलकुलेटिव नहीं था, लास्ट का पेपर थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, एक दो जगह एंटी लॉग लेने, एक, एक ही जगह एंटी लॉग लेने पूछ दिया था। फिजिकल केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री का अप्रोच फिजिक्स जैसा होना चाहिए। इसमें मुझे बहुत सारे क्वेश्चन थे कि एनसीईआरटी पढ़नी है या नहीं, तो मैंने फिजिकल केमिस्ट्री की एनसीईआरटी, फिजिकल केमिस्ट्री की एनसीईआरटी मैंने दो से तीन बार पढ़ी, ठीक है, टू टू थ्री टाइम्स मैंने फिजिकल केमिस्ट्री की एनसीईआरटी पढ़ी और मैंने थरो रिवीजन मारी, थरो रिवीजन पूरे एनसीईआरटी की, और जो उसमें इंटेक्स्ट क्वेश्चन है पीछे एक्सरसाइजेस में क्वेश्चन है उसको मैंने ढंग से सॉल्व किया, ठीक है, क्योंकि फिजिकल केमिस्ट्री में पता नहीं आगे जाके क्वेश्चंस आ जाए। अब फॉर एग्जांपल आप जो सॉलिड स्टेट पढ़ते हो, सॉलिड स्टेट अगर आप एनसीईआरटी से पढ़ते हो तो आपको दिखेगा जो फर्स्ट पेज है उसमें बहुत कुछ दिया हुआ है एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, ठीक है, तो वो आप नोट डाउन कीजिए। जो टेबल दिया हुआ है ऑर्थोरोम्बिक, उसको आप नोट डाउन कीजिए। सारी चीजें, टाइप्स ऑफ सॉलिड्स क्या होते हैं, टाइप पैकिंग क्या होता है, उसमें एनसीईआरटी में अच्छे से इलस्ट्रेट किया हुआ है, एग्जांपल्स भी एक तो दिए हुए हैं, तो वहां से आप देख सकते हो, डिफेक्ट्स भी वहां पे दिए हुए हैं। तो ऐसे करके आपको चैप्टर खत्म करने पड़ेंगे। अगर टाइम है आपके पास अभी, उतना टाइम आपको है, जरूर है, तो आप एटलीस्ट जो है हर चैप्टर पढ़ते हो तो एक घंटा आप एनसीईआरटी में दीजिए, क्योंकि वही जो है सोलो बुक है। अगर आपके पास कोई रेफरेंस बुक नहीं है तो केमिस्ट्री के लिए कोई जरूरत नहीं रेफरेंस बुक की, आप एनसीईआरटी पढ़िए, उसे क्वेश्चंस कीजिए पीछे के, एक आप एमसीक्यू बुक खरीदीजिए और एक आपके पास प्रीवियस ईयर बुक होना चाहिए। एमसीक्यू बुक आपको मार्केट में बहुत मिल जाएगी फिजिकल केमिस्ट्री की, ठीक है, जीआरबी की आपको मिल जाएगी, तो आप कोई भी एक नीट लेवल की बुक खरीद सकते हो और उसे सॉल्व कर सकते हो। एक दो बुक का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, अगर आपको वहां से लेनी हो तो आप वहां से ले सकते हो, जो लेटेस्ट एडिशन है अमेज़न पे आपको मिल जाएगी। उसके बाद आपके पास है आप अपना इसकी आपको पूरा पढ़ना है, आपको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बहुत सारी चीजें याद करनी है, क्योंकि इस बार स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से आ गया था, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से आने के चांसेस बनते हैं। आपको पूछ लेगा मेटलर्जी और इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का जो पता है आपको एफ ई जेड एन वाला, तो वो एनालॉग आपको पूछ सकता है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन है जो फिजिकल केमिस्ट्री से अच्छे बन सकते हैं। सरफेस केमिस्ट्री को थरोली पढ़िए, जो उस जो प्रॉब्लम है सरफेस केमिस्ट्री में जो है उसमें बहुत ज्यादा कंटेंट भी है और एग्जाम्पल्स भी है, प्रॉपर्टीज भी है, एडजॉर्प्शन आइसोथर्म भी दिया हुआ है, सारे प्रॉपर्टीज दिए हुए हैं, लायोफिलिक लायोफोबिक बहुत कंफ्यूजन है, तो सारे हम लोग ऑर्गेनाइज वे में एक लेक्चर में जरूर से देखेंगे, आपको मैं वो भी लेक्चर प्रोवाइड कर दूंगा। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी करना है, ठीक है। अब बहुत लोग पूछते हैं कि एनसीईआरटी के साथ साथ क्या करें, कुछ नहीं करना है, ठीक है। मॉड्यूल पढ़े क्या, मत पढ़ो, छोड़ दो। मॉड्यूल से कुछ आएगा क्या, नहीं आएगा। क्वेश्चंस करने हैं, हाँ क्वेश्चंस करो, क्वेश्चंस मॉड्यूल के एक बार कर लो, ठीक है, क्योंकि वो थोड़े से हॉट टाइप क्वेश्चन हो सकते हैं, हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस हो सकते हैं कुछ क्वेश्चंस। बाकी एनसीईआरटी को रट लो, दस बार पढ़ो, बीस बार पढ़ो, सारे जितनी बार पढ़ सकते हो उतनी बार पढ़ो। बहुत लोग बोल रहे हैं कौन सी बुक ले, वीके जायसवाल एक है, लेकिन बहुत एक्सटेंसिव है सॉल्व करने के लिए, टाइम उतना बहुत लगेगा इसको सॉल्व करने के लिए जितना मुझे लगता है। आप सिर्फ एनसीईआरटी पढ़िए, आप जितने ज्यादा क्वेश्चन मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दूंगा ऑन केमिकल बॉन्डिंग, ठीक है, केमिकल बॉन्डिंग पे और पीरियोडिक टेबल की प्रॉपर्टीज है, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज उस पे। ये दो चैप्टर जो है आपका बेस क्लियर करेंगे। अगर आपने, मैं आपको क्लियर कर बता रहा हूं, अगर आपने केमिकल बॉन्डिंग और पीरियोडिक टेबल को अगर आपने पांच दिन दे के भी पढ़ा, वर्थ होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनऑर्गेनिक में जो भी पंद्रह से सोलह क्वेश्चंस आएंगे, अप्रोक्सीमेट पंद्रह पकड़ लीजिए, ठीक है, जो पंद्रह क्वेश्चंस आएंगे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, उसमें से आप ऑलमोस्ट जितना आपका ये जो ये जो बेसिक नॉलेज होगा नॉलेज उसके हिसाब से आप ऑलमोस्ट एट टू टेन क्वेश्चन जो है बना लेंगे। ठीक है एट टू टेन क्वेश्चन तो आप खुद सोचिए, अगर आपने केमिकल बॉन्डिंग का पी पीरियड अच्छे से कर लिया तो आपको पी ब्लॉक पढ़ने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा डी ब्लॉक पढ़ने में मुश्किल नहीं होगा। पी ब्लॉक के कुछ ट्रिक्स मेरे पास वो भी आपको प्रोवाइड कर दूँगा डी ब्लॉक के कुछ ट्रिक्स वो भी आपको प्रोवाइड कर दूँगा। तो पी ब्लॉक डी ब्लॉक पढ़ने में आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी, आप इजीली कवर कर लोगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आपको क्या करना है? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आप एम एस चौहान को फॉलो कर सकते हो। ठीक है? तो एम एस चौहान में मैं आपको रिकमेंड करूँगा जो लास्ट के तीन चैप्टर्स है बायोमोलिक्यूल्स केमिस्ट्री इन लाइफ और पॉलीमर्स तो वहाँ से जो है मैंने किए थे बहुत अच्छे से हर एक पॉइंट के इंसिडेंट को लेके उन्होंने क्वेश्चंस फ्रेम किए हुए हैं। तो आप वहाँ से इन तीन चैप्टर को तो कर ही लेना कम से कम, ठीक है? और बाकी आपको मैं बता रहा हूँ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आप फोकस कीजिए जीओसी पे। मैंने ऑलमोस्ट मैं आपको बता दूँ, मैं दो महीने ऑलमोस्ट दो महीने सिक्सटी डेज़ जो है जीओसी आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर सब पे दिए थे। मतलब सिर्फ़ केमिस्ट्री बता रहा हूँ, जो भी पढ़ता था मैं जीओसी के लिए पढ़ता था। मैंने जीओसी करते वक्त ही, मैंने जीओसी करते वक्त ही मैंने पूरा का पूरा ऑर्गेनिक वर्क कर लिया था, उसमें मैकेनिज्म्स पढ़ लिए थे, सारी चीजें उसमें पढ़ ली थी। लेकिन जो मुझे दिख रहा है ट्रेंड, जीओसी में इतना पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप एसिडिक स्ट्रेंथ पढ़िए, आप बेसिक स्ट्रेंथ पढ़िए, आप स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन पढ़िए, कार्बानायन पढ़िए, रेजोनेंस पढ़िए, इंडक्टिव इफेक्ट पढ़िए, एरोमेटिसिटी पढ़िए, वो सारी चीज पढ़िए, आपको मोर देन इनफ हो जाएगा। और आईयूपीएसी और आइसोमेरिज्म, ठीक है। तो बहुत लोगों का डाउट था कि आइसोमेरिज्म में हमें आइसोमेरिज्म में टॉटोमेरिज्म नहीं आता, क्या कुछ कुछ चीजें नहीं आती। आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करके बताइए क्या चीजें नहीं आती, ताकि मैं नोट डाउन करूँ और उस पर भी लेक्चर्स लूँ केमिस्ट्री के। आपको पता होगा कल से हमारा सीरीज आ रहा है, सीरीज पूरा लिविंग वर्ल्ड से हम स्टार्ट कर रहे हैं और एनसीईआरटी के कुछ रिवीजन लेंगे और कुछ जो है हिडन पॉइंट्स को हम लोग डिस्कस करने वाले। तो उसके हम देखते हैं अगला हमारे पास बायोलॉजी में क्या करना है। तो बायो में भी आपको कुछ नहीं करना, बायो में आपको बुक्स के लिए तो आपको पता ही होगा, सबको पता है, ये तो हर कोई बताता है एनसीईआरटी पढ़ो, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी को कैसे पढ़ना है, जो स्टार्टिंग में साइंटिस्ट दिए होते हैं उसको भी पढ़ना है, ठीक है, उसको भी हमें रीड करना है। तो हम जो लेक्चर लेंगे अभी उसमें भी हम लास्ट में दो लेक्चर लगेंगे जिसमें हम सारे साइंटिस्ट कवर करेंगे और आपको साइंटिस्ट को पूरा कवर करना है। उसके बाद कुछ नोट्स होते हैं स्पेसिफिक कंसेप्ट्स के, उसको बना लेना है। For example nerve impulse conduction, तो इसको आपको एक दो बार ही पढ़ना है, अच्छे जगह से पढ़िए, डिटेल में पढ़िए, ताकि इससे क्वेश्चन जो है थोड़ा सा हाई लेवल का क्वेश्चन, हॉट्स टाइप क्वेश्चन आ सकता है। अब उसके बाद आपको नोट्स जो बनाने हैं, एक्स्ट्रा टॉपिक्स के नोट्स बनाने हैं, एक बुक रखनी है जिसमें आप एक्स्ट्रा टॉपिक्स को मार्क करोगे जो एनसीईआरटी में मेंशन तो है लेकिन थोड़ा आपको डिटेल में जाने की जरूरत पड़ सकती है। फॉर एग्जाम्पल फोटो रेस्पिरेशन, जिसे हम सी टू साइकिल भी कहते हैं, जो मेंशन है लेकिन आपको थोड़ा डिटेल में आके जरूरत पड़ सकती है। इसमें इसका क्वेश्चन आ गया था, बहुत बच्चे गलत कर देते, लेकिन वो क्वेश्चन एनसीईआरटी से था। एनसीईआरटी में मेंशनड है थ्री फोस्फोग्लिसरिक एसिड और phosphoglycolate is a product mention था, ठीक है, क्योंकि वो O2 से कंबाइन होता है, CO2 से नहीं, तो पाँच कार्बन ही होने चाहिए। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन वो एनसीईआरटी से ही स्ट्रिक्टली होंगे। तो आपको एनसीईआरटी फॉलो करना है, कोई बुक फॉलो नहीं कर रहे। अगर आप मॉड्यूल पढ़ रहे हो, अगर आप मॉड्यूल पढ़ना, अगर आपने यहाँ से स्टार्ट किया है, अगर आप मॉड्यूल अभी पढ़ने चालू किया है तो आप छोड़ दीजिए। अगर अगर आपने अब तक मॉड्यूल पढ़ लिया है 90 परसेंट, सेवेंटी, एट्टी परसेंट, तो एक बार रीडिंग मार लीजिए। लेकिन आप मॉड्यूल अभी से पढ़ रहे हो बायोलॉजी का तो आप छोड़ दीजिए, सिर्फ कंसेप्ट पढ़िए। For example nerve impulse chapter में नर्व इंपल्स कंडक्शन पढ़िए, फोटो रेस्पिरेशन पढ़िए, सी फोर सी थ्री पर पढ़ लीजिए। फिर आप जो कंसेप्ट जेनेटिक्स में आपको कुछ कंसेप्ट होगा वो पढ़ लीजिए, ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन एक बार पढ़ लीजिए, लेकिन डेटा याद मत कीजिए कुछ भी। No data to be mugged up other than NCERT. NCERT को छोड़कर कोई डेटा नहीं आएगा, ठीक है। देखो अगर आपने रॉबर्ट मे का पूछ लिया था जो एकदम इजीएस्ट क्वेश्चन था, सात मिलियन। अगली बार आपको पूछ देगा कि एक्सट्रीम एस्टिमेट्स क्या है, बीस से पचास मिलियन। ऐसा ही डेटा आएगा, बहुत इजी आएगा। रेफरेंस बुक पढ़नी कोई नहीं है, एमसीक्यू बुक जो है आप ले सकते हो, फिंगर टिप्स ले सकते हो। फिंगर टिप्स एक अच्छी बुक है जिसको आप सॉल्व कर सकते हो, फिंगर टिप्स। या आपके पास जो भी एमसीक्यू है जो एनसीईआरटी बेस्ड हो, देखिएगा वो एनसीईआरटी बेस्ड, और आप प्रीवियस टू इयर्स को दो तीन बार कर लीजिए और उसमें जो बाहर से क्वेश्चन थे उसको आप जो है नोट डाउन कर लीजिए कि क्या क्वेश्चन बाहर से थे और कहाँ से आता है। पता था फोटो रेस्पिरेशन से क्वेश्चन बाहर से आता है तो उसको भी पढ़ लीजिए। पता है हमें कि दो तीन टॉपिक्स ऐसे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्रिटी जो है अलग अलग टाइप के जो जेनेटिक्स में दिया हुआ है, सप्लीमेंट्री, ठीक है, इंटरेक्शन जो दिए हुए अलग अलग, तो वहाँ से क्वेश्चन बाहर आने की पॉसिबिलिटी पता है आपको, तो वो सारी चीजें आप पढ़ सकते हो। मॉक टेस्ट पेपर कहाँ से देने, तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छी बात बताता हूँ कि बहुत लोग जो है बायो के मॉक टेस्ट सॉल्व नहीं करते, उसकी वजह से दिक्कत होती है, स्पीड नहीं बढ़ती है। तो आप क्या कीजिए, बायो के जो मॉक टेस्ट है, बायोलॉजी का जो मॉक टेस्ट है वो रोज दीजिए, एवरीडे, ठीक है। एवरीडे आप बायो के मॉक टेस्ट दीजिए एवरीडे। क्यों मैं बता रहा हूँ बायो के मॉक टेस्ट रोज देने के लिए, किस किसे देना है, बैठ के दे सकते हो, लेकिन मेरा प्रेफरेंस क्या था कि आप अपना अपना कर सकते हो कि कोई स्ट्रेटेजी आइडियल नहीं होती, आपको अपनी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ती है। मैं आधा घंटा हाफ आवर ब्रेक लेता था और तब जो है घूमता था, ठीक है, खाना खाने के बाद। उसके बाद मैं इतना पढ़ाई भी करता नहीं था रात को, रात को मैं ऑलमोस्ट दस तक पढ़ता था और रात को बारह साढ़े बारह तक सोता था, तब तक मतलब ऑलमोस्ट आधा एक घंटा खाना खाने में सब कुछ करने में, और फिर एक दो घंटा मोबाइल लेके बैठता था आराम से, कुछ यूट्यूब पे कुछ आया कॉमेडी या फिर कुछ भी इंपॉर्टेंट हो, कोई भी ये हो, तो अब मैं कोरा पे कुछ कर लिया या फिर कहीं भी और कुछ कर लिया, तो मतलब आराम से बैठता था। तो आपको क्या करना है कि थर्टी मिनट्स में आप क्या करो, जब घूम रहे हो तो बायो का एक साइड में आप जो है आंसर, कोई भी पेपर, आकाश एलन कहीं का भी पेपर ले लो, उठा लो, ठीक है, कहीं का भी पेपर उठा लो, नब्बे क्वेश्चन उठा लो, नब्बे क्वेश्चन एक साइड में आप स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, आंसर की का, उसको एक टैब में ओपन कीजिए। टैब मतलब जैसे आप स्क्रॉल करते हो नीचे, जैसे आप अलग अलग टैब ओपन करते हो अपने मोबाइल में, एक ही मोबाइल में, तो ओपन करके आप आंसर चेक कीजिए, इसका ए इसका बी। ऐसे करते करते मैंने हर रोज ऑलमोस्ट लास्ट के जो लास्ट के तो मैंने ऑलमोस्ट दो सौ सॉरी सॉरी लास्ट के जो हमारा कितने दिन होते हैं ऑलमोस्ट मैं बता रहा हूँ आपको साढ़े तीन से चार महीने, four to three to four में जितना मेरे को याद है, मैंने रोज दो, दो तो मॉक टेस्ट कम से कम दिए सिर्फ बायो के। पूरा मॉक टेस्ट नहीं बता रहा हूँ मैं, पूरा मॉक टेस्ट आप जितना दे सकते हो उतना दीजिए, लेकिन बायो तो आपको मैं स्टार्टिंग से ही, स्टार्टिंग से जब से जून से, जून से स्टार्टिंग जून से मैं आपको बता रहा हूँ कि जून से मैंने चालू कर दिया था मॉक टेस्ट देना बायोलॉजी का, ठीक है। और मैं ऑलमोस्ट 90 क्वेश्चन रोज देता था, जो पोर्शन सिखा के हुआ उस पर, ठीक है। रोज 90 क्वेश्चन आधा घंटा लगता था, लेकिन मैं देता था। मेरे को अगर क्लास में टाइम मिले, क्लास में टाइम मिले तो क्लास में मैं ऑलमोस्ट 45 टू 45 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन करके घर पे आकर बाकी करता था। तो एक दीजिए, उससे क्या होता है, बायो में स्पीड बढ़ता है। फाइनल पेपर में, फाइनल में बायो पेपर बहुत ईजी आएगा, ठीक है। अब जो स्कोप होगा वो होगा सिली मिस्टेक्स का। आपने बहुत इस साल बहुत की होंगी, मैंने भी दो मिस्टेक्स की है जो करनी नहीं चाहिए थी, जिस से मेरा प्रिपरेशन था, लेकिन ठीक है, उतना जो है एग्जाम प्रेशर मैंने पहले बताया था कि आप 20 मार्क्स अपने टारगेट से घटा लीजिए, क्योंकि ये आपका एग्जाम डे प्रेशर ले सकता है, तो आप टारगेट थोड़ा सा हाई सेट कीजिए। तो ये था हमारा बायोलॉजी का कि क्या पढ़ना था। तो ओवरऑल समरी क्या है इसमें, ओवरऑल समरी ये है कि आपको फिजिक्स के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस करने जितने कर सकते हो उतने, और अच्छे क्वेश्चन जो नीट बेस्ड हो, ठीक है। और आपको अपना मॉड्यूल पढ़ना है या कोई स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक पढ़ना है, फालतू के बुक्स नहीं पढ़ने, एस सी वर्मा को मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। केम के लिए, केम के लिए भी आपको जो है क्वेश्चंस करने हैं तो करना ही है सबके लिए। 32 ईयर्स सबके लिए कंपलसरी है दो बार, ठीक है। जितना मुझे लगता है टू टाइम्स कीजिए। क्यों कीजिए टू टाइम्स? कोई थियरी बेस्ड क्वेश्चन हो जो आपसे छूट जाए तो आप उसे वापस से रिकवर कर लो और उसे नोट डाउन करके रख सकते हो, ठीक है। केमिस्ट्री के लिए आपको जो मॉडल एनसीईआरटी तो पढ़ना ही है, जो मॉडल पढ़ रहे हो, जो पढ़ रहे हो पढ़ते रहिए। एनसीईआरटी आपको दो से तीन बार कम से कम पढ़ना है केमिस्ट्री का। ऊपर से बायो का तो एनसीईआरटी आपको जितनी बार पढ़ सकते हो। मेरा जितना प्रेफरेंस है कि आप हर बार, हर बार एवरी टाइम आप जब कोई चैप्टर रिवाइज कर रहे हो तो उसको एक या दो घंटा दीजिए, वापस से दीजिए। बहुत लोग बोलते हैं कि हर टाइम आप 10 से 15 मिनट में रिवाइज करते जाइए, लेकिन आप टाइम निकालिए और एक से दो बार, एक से दो घंटा दीजिए ताकि हर एक पॉइंट रिवाइज हो, हर एक पॉइंट। तो क्या होता है, हर बार जब रिवाइज करते हैं तो हम सिर्फ सुपरफिशियल पॉइंट्स रिवाइज करते हैं, सुपरफिशियल पॉइंट्स। तो ऐसा ना हो सारे पॉइंट्स रिवाइज हो, तो उसके लिए आप जो है टाइम दीजिए बायोलॉजी के लिए, बायोलॉजी को। बायोलॉजी को टाइम देना बनता भी है कि आपको 340 प्लस आराम से मिल सकता है अगर आपने फॉलो किया सब कुछ।
आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, एनसीईआरटी बहुत बार पढ़ना है, हर एक पॉइंट कवर करना है, हर एक डायग्राम कवर करना है। और ऐसे पॉइंट्स, कुछ हिडन पॉइंट्स होते हैं एनसीईआरटी में, हिडन पॉइंट्स जो छूट जाते हैं जिसकी वजह से मार्क्स नहीं आ पा-, आ पाते, तो वो सारे पॉइंट्स हम लोग जो है एक सीरीज चालू भी कर रहे हैं कल से, मंडे से, ठीक है। तो वहां से आपको सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे और उसके बाद आपको वहाँ पे एक नीचे पेपर भी पीडीएफ के फॉर्म में और आपको सॉल्व करने के लिए लाइव मिल जाएगा। तो उससे आप अच्छे क्वेश्चंस का, अ, जमा कर सकते हो। अच्छे क्वेश्चन जो होंगे आप अपने मोबाइल में सेव करके रख लीजिए, ठीक है। और एक तो जनरल क्वेश्चन जो मेरे को आए थे कि, अ, जो मतलब आ रहे कोरा, कोरा पे भी आ रहे हैं और बहुत लोग पूछ भी रहे कि, अ, हम लोग यूट्यूब पे जब जाते हैं, क्योंकि मैंने अभी ऑलमोस्ट आपको बता दूं कि मैंने भी बहुत सारे चैप्टर्स, मिनी चैप्टर्स मैंने कवर किए यूट्यूब से ही लास्ट ईयर, मैंने चैप्टर्स मैंने यूट्यूब से ही कवर किए। तो मैंने कैसे पढ़ा कि मैं टाइम वेस्ट ना हो, डिस्ट्रैक्शन ना हो और पूरे चैप्टर्स कवर हो। तो क्या बता दूं, मैं दो जीमेल आईडी बनाता था, दो जीमेल, एक जीमेल जिससे बीबी के वाई से बाकी जो भी जो मेरे एंटरटेनमेंट का सोर्स है वो सारे सब्सक्राइब हो, और एक से जो मेरे सारे पढ़ाई जो मेरा स्टडी रिलेटेड है सारे वो सारे मोटिवेशन स्टडी वो सारा सब्सक्राइब हो। क्योंकि सब्सक्राइब जब आपका जो अनयूजुअल चीज़ें सब्सक्राइब होती है तो आपको वो सारे चीज़ें दिखती है जो एंटरटेनमेंट हो जो भी हो। तो आप ये दो जीमेल का आइडिया ट्राई कीजिए जो यूजफुल है। वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्विच अकाउंट, तो आप स्विच अकाउंट करके जो है अपना अकाउंट स्विच करके आप, अ, जो है सिर्फ पढ़ाई वाले मोड पे जाके और कुछ नहीं देखोगे। तो ये एक अच्छा मतलब जो है मेरे लिए काम किया, आपके लिए भी काम कर सकता है। तो देखते हैं अभी कि उसके बाद हम कैसे कैसे सीरीज लेकर जाते हैं आगे। हम पूरा बायो कवर कर लेंगे, उसके बाद केमिस्ट्री और फिजिक्स जितना हो सकता है उतना कवर करेंगे, ट्रिक्स का, ठीक है। कि आप जहां से पढ़ रहे हो वहां से आपको मेन थ्योरी मिल ही रहा होगा, मेन थ्योरी, लेकिन जो ट्रिक्स है वो बहुत जगह नहीं मिलती है। तो ट्रिक्स जो है हम जो मुझे पता है, जो बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स को पता है, मेरे फ्रेंड्स ने भी बताया, तो सारे ट्रिक्स मैं आपको दे दूंगा, प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आपका स्पीड बढ़ सके। क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट्स में फिजिक्स का पेपर खत्म कर लिया गया था।